हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Shree Guru Academy में। मैं MANU VERMA आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक है अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन। दोस्तों इस टॉपिक से हर बार एक क्वेश्चन आता है, जबकि ये टॉपिक बहुत ही छोटा सा और बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, लेकिन ये हमारे समझ में नहीं आता है। लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको कभी इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, आप इस लाइन को पढ़ सकते हैं, बहुत ही अच्छा है कि कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे बस आपके जैसा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन कॉपी पेन ले लीजिए और उसको नोट करते जाइए जो मैं आपको बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले यदि हम बात करें जो चिंतन है तो अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन। तो सबसे पहले हम अभिसारी चिंतन की बात करेंगे। तो यह तथ्यों पर आधारित होता है तथा इसका एक निश्चित निष्कर्ष होता है। दोस्तों पहले हम इसकी थ्योरी को पढ़ेंगे, क्योंकि थ्योरी से भी क्वेश्चंस आते हैं, फिर हम इसको ट्रिक के माध्यम से एकदम से माइंड में सेट कर लेंगे लास्ट में, बिल्कुल ठीक है। आपकी कन्फ्यूज़न लास्ट में बिल्कुल दूर हो जाएगी, ये मैं गारंटी देता हूँ। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा पढ़ेंगे कि यह तथ्यों पर आधारित होता है तथा इसका एक निश्चित निष्कर्ष होता है, निश्चित निष्कर्ष होता है। अब इसको समझ लीजिए दोस्तों, ठीक है। <coughs> यहाँ पर आप इसको समझिए, मान लीजिए हमने बोला सिक्स मल्टीप्लाई फाइव क्या होगा, तो आपका होगा सिक्स फाइव जा थर्टी होगा। क्या होगा दोस्तों, थर्टी होगा। तो यह एक तथ्यों पर आधारित है, यानी कि सिक्स ही के सिक्स ही रहेंगे, फाइव के फाइव ही रहेंगे, और फाइव से हम सिक्स की फाइव से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा हमारा, थर्टी आएगा दोस्तों। ठीक है, यानी कि जो निष्कर्ष निकला वो क्या निकला, एकदम से निश्चित निष्कर्ष है, एकदम एक्यूरेट है कि यही आएगा, थर्टी ही आएगा। ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे, ये क्या है, अभिसारी चिंतन है। ठीक है दोस्तों, अब हम दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि इस प्रकार के प्रश्नों का एक निश्चित ही उत्तर होता है। अभी मैंने आपको बता दिया, एग्जाम्पल क्या दिया था कि आपको पाँच गुणा आठ कर लीजिए तो आठ पंचे चालीस हो जाएगा। आंसर क्या है, एकदम से निश्चित है। ठीक है, इसको चेंज नहीं किया जा सकता। आठ पंजे पचास नहीं हो सकता, आठ पंजे तीस नहीं हो सकता। ठीक है ना, आप समझ रहे हैं मेरी बात के लिए। ठीक है, तो यानी कि आठ पंजे चालीस ही रहेगा दोस्तों। ठीक है, हाँ, इसको थोड़ा सा मिस हो रहा था, आठ पंजे चालीस ही रहेगा दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पर अगली हम बात इसमें पढ़ते हैं कि इस प्रकार के चिंतन करने के लिए बुद्धि का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इस प्रकार का चिंतन करने के लिए बुद्धि का प्रयोग किया जाता है। कहने का तात्पर्य ये है, हमें जब तक अपनी बुद्धि नहीं लगाओगे आप कि आठ पंजे चालीस होते हैं, अपना माइंड नहीं लगाओगे, मल्टीप्लाई नहीं करोगे, तब तक आप चालीस बता ही नहीं सकते कि चालीस होंगे। ठीक है, तो इस प्रकार का चिंतन करने के लिए बुद्धि का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। ठीक है, अभिसारी चिंतन करने वाला बच्चा प्रतिभाशाली होता है। दोस्तों यहीं से क्वेश्चन बनता है कि प्रतिभाशाली बच्चा किस प्रकार का चिंतन करता है, तो आप कहोगे अभिसारी चिंतन करता है। अब समझ लेंगे दोस्तों, यहाँ पर थोड़ा सा अपसारी चिंतन को पढ़ते हैं, उसके बाद में इसको थोड़ा सा बहुत अच्छे से समझते हैं, जिससे आप कभी इसको नहीं भूलोगे। नेक्स्ट है, यह चिंतन तथ्यों पर आधारित होता है। यह चिंतन तथ्यों पर आधारित होता है तथा बच्चे इसमें अपने आप से भी कुछ ना कुछ नया जोड़ते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसको थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेंगे। जैसे मान लीजिए दोस्तों, हम यहाँ पर ले लेते हैं, हमने एक एग्जाम्पल ऊपर लिया था आठ पंजे चालीस। ठीक है, ये क्या था, यह आपका अभिसारी चिंतन का एग्जाम्पल था। लेकिन दोस्तों अगर बच्चा अपसारी प्रकार का होगा, अपसारी प्रकार से चिंतन करता होगा, तो वो क्या कर सकता है, पाँच अट्ठे चालीस भी तो लिख सकता है। आंसर तो वही है ना, आंसर वही रहेगा, लेकिन लिखने का तरीका उसने चेंज कर दिया। और क्या हो सकता है, दस गुणे चालीस यानी कि दस चौक चालीस भी हो सकता है, और यहाँ पर चार गुणे दस भी लिख सकता है, यानी कि तब भी आपका आंसर दोस्तों चालीस ही आएगा। तो इस प्रकार का जो बच्चा होता है वो क्या करता है, तथ्यों पर आधारित होता है और अपने आप से भी कुछ ना कुछ ऐड करता है। यानी कि इसमें क्या पूछा गया बच्चे से, बच्चे से पूछा गया कि बेटा ये बताओ पचास के ऐसे कौन-कौन से गुणनखंड हो सकते हैं, आ, तो आप बता देगा बच्चा पाँच अट्ठे चालीस हो सकते हैं, आ, दस चौक चालीस हो सकते हैं, चार ढाई चालीस हो सकते हैं। तो कई प्रकार से वो उसको कर सकता है, अपने पास से काफ़ी चीज़ें उसने उसमें ऐड की। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर इसको थोड़ा सा और समझते हैं कि उसके उपरांत ही निष्कर्ष निकाला जाता है। इसमें मैंने आपके लिए अभी बता ही दिया कि अपने आप से कुछ ना कुछ जोड़ेगा उसमें और ऐड करेगा, उसके बाद ही एक निश्चित निष्कर्ष पर पहुंचेगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है, इस प्रकार के चिंतन में एक प्रश्न के अनेक उत्तर दिए जा सकते हैं। जो मैंने अभी आपके लिए बता दिया कि प्रश्न का उत्तर वही होगा, लेकिन उत्तर को कई प्रकार से उसे बताया जा सकता है। किसमें, अपसारी चिंतन में। आप इसको ध्यान रखेंगे। यहाँ से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनता है कि जो सृजनात्मक बच्चे होते हैं वो किस प्रकार का चिंतन करते हैं, तो आप कहोगे अपसारी चिंतन करते हैं। और ध्यान रखेंगे अपसारी चिंतन को ही सृजनात्मक चिंतन भी कहते हैं, ये चीज़ भी आप ध्यान रखेंगे। ठीक है दोस्तों, अब समझते हैं यहाँ पर ट्रिक के माध्यम से और एकदम से सिंपल एग्जाम्पल के माध्यम से। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, एग्जाम्पल मैंने सिंपल ही लिया है, हाँ शायद ये ऊपर वाला ही आ गया। यहाँ पर देख सकते हैं आठ पंजे चालीस। अगर अभिसारी चिंतन वाला बच्चा होगा तो अभिसारी चिंतन में क्या होता है, आठ पंजे चालीस, यानी कि क्या है दोस्तों, एकदम से निश्चित है, एक्यूरेट है कि इसका आंसर यही आएगा। बच्चे से पूछा जाए आठ पंजे कितने होंगे तो वो कहेगा चालीस। लेकिन बच्चे से ये पूछा जाए कि आठ चालीस के गुणनखंड कौन कौन से हो सकते हैं तो वो कहेगा पाँच अट्ठे चालीस हो सकते हैं, दस चौक चालीस हो सकते हैं, चार ढाई चालीस हो तक हो सकते हैं, और आपका आठ पंजे भी तो चालीस हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आठ पंजे भी चालीस हो सकते हैं, तो ये भी उसका हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो अपसारी चिंतन में बच्चा क्या करता है, अपसारी चिंतन में अपने पास से कुछ चीज़ों को ऐड करता है, अपने तरीके से करता है चीज़ों को, और उसमें थोड़ा सा उसको ब्रॉड कर देता है। इसीलिए ध्यान रखें, अब जो अभिसारी चिंतन होता है वो क्या होता है, उसका क्षेत्र थोड़ा सा सीमित है और अपसारी चिंतन का क्षेत्र थोड़ा सा बड़ा यानी कि ब्रॉड है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। अगर क्वेश्चन आपसे आता है कि अपसारी और अभिसारी चिंतन दोनों में से किसका विकास क्षेत्र बड़ा है, तो आप कहोगे अपसारी चिंतन का जो क्षेत्र है वो थोड़ा सा बड़ा है। एक और एग्जाम्पल समझते हैं, बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है। अब यहाँ पर एग्जाम्पल क्या है कि अगर अपसारी चिंतन वाले बच्चे से पूछा जाए कि भारत की राजधानी कहाँ है, तो वो डायरेक्ट एक ही उत्तर बता देगा, दिल्ली। क्या बताएगा दोस्तों, दिल्ली। क्लास में बच्चे बैठे हुए हैं, मान लीजिए दस बच्चे बैठे हुए हैं, अगर हम पूछेंगे क्लास में कि बेटा दिल्ली वो सॉरी भारत की राजधानी क्या है, तो सभी बच्चे क्या बोलेंगे, दिल्ली। डायरेक्ट सभी बच्चे दिल्ली बोलेंगे। लेकिन अगर हम बच्चे से ये पूछेंगे क्लास में जाकर कि बेटा ये बताओ दिल्ली में देखने लायक क्या-क्या है, तो वो कहेगा लाल किला। कोई लाल किला बताएगा, कोई कुतुब मीनार बताएगा, कोई आ, लोटस टेम्पल बताएगा, कोई अक्षरधाम बताएगा। तो ये सारी चीज़ें हर बच्चा अपने पास से अलग-अलग चीज़ें बताएगा। हो सकता है कुछ बच्चे वहाँ पर अनुभव भी बताने लगे, मतलब अब अगर गए हों वहाँ पर तो उनका कुछ एक्सपीरियंस होगा उसको ही बताने लगेंगे। तो ये सारी चीज़ें अपसारी चिंतन में होती हैं। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी दोस्तों, और अगर समझ में आई हो तो लाइक शेयर तो बनता है दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ शिक्षक भर्ती की। और CTET ट्वेंटी ट्वेंटी में, CTET ट्वेंटी ट्वेंटी में यदि आपको निश्चित सफलता पानी है, हंड्रेड परसेंट सफलता गारंटी देता हूँ दोस्तों, हंड्रेड परसेंट सफलता है। ये किसके साथ, तो Shree Guru Academy के साथ। आप बस मैं जितना आपको करा रहा हूँ आपको उतना करते रहना है दोस्तों। हर व्यक्ति को मुझे पास कराना है, और पास ही नहीं दोस्तों, वन हंड्रेड फाइव प्लस मैंने टारगेट रखा है और जिसे मैं हर बच्चे से अचीव करवाना चाहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो बस आज के लिए इतना ही रखेंगे, लेकिन फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त होगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों खुश रहिए, मस्त रहिए और तैयारी करते रहिए। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.